Subscribe करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।
नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर दानिश तब्दीली विद डॉक्टर दानिश के साथ हाजिर। आज हमारे साथ sindh police के जो सरबराह हैं, IG police जिसको कहते हैं, गुलाम नबी मेमन साहब, एक्सक्लूसिव हमारे साथ इंटरव्यू है और बहुत अहम मौके पे इंटरव्यू है जब कराची और sindh के अंदर कुछ अहम लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, हालांकि ये तो पहले भी रहती रहे, लेकिन इस वक्त इन इश्यूज़ को बड़ी अहमियत दी जा रही है, तो इस पर बात करेंगे। गुलाम नबी मेमन साहब का बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया। अरे सर, बात यहाँ से मैं शुरू करूँगा कि जो police की तैनाती होती है, और क्योंकि बहुत ही अहम इदारा है, इसकी ट्रांसफ़र, पोस्टिंग, अपॉइंटमेंट, तो मैं मालूम करना चाहूँगा सर कि क्या ये इख्तियार अब भी IG के पास है या इसमें पॉलिटिकल या हुकूमत का इन्वॉल्वमेंट भी है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब देखें, हमारा सिस्टम ऑफ गवर्नेंस जो है वो डेमोक्रेटिक फॉर्म है, जिसमें जो कानून बनता है उसमें बड़ा स्पेसिफिक ले डाउन होता है कि भाई किस तरह से गवर्नेंस होते हैं, फिर रूल्स ऑफ बिजनेस बनते हैं। <clears throat> हमारा जो police लॉ है, जो अभी जिस पे हम काम कर रहे हैं, उसमें स्पेशली जो आपने तैनाती की बात की, तो SP and above की जितनी पोस्टिंग्स हैं, डिस्ट्रिक्ट SP and above की जितनी पोस्टिंग्स हैं, उसमें कानून में ये लिखा हुआ है कि Chief Minister and IG through meaningful consultation उनको अपॉइंट करेंगे।
वो कौन करेगा sir?
Chief minister नहीं, Chief Minister and Inspector General इनकी अपॉइंटमेंट थ्रू मीनिंगफुल कंसल्टेशन करेंगे।
chief minister करेगा। What do you mean by meaningful consultation?
Meaningful consultation का ये जो
यानी दोनों बाहमी बातचीत से रजामंद होंगे कि किसको लगाया जाए।
रजामंद, यस यस, उसमें
अच्छा, ये 2002 के police ऑर्डर में है या ये कानून कैसे है?
नहीं,
इसमें कोई
ये जो है कानून बाद में 2019
2019 को
को ये अमेंड हुआ और उसमें एक प्रोवाइजो दिया गया कि अगर मीनिंगफुल कंसल्टेशन फेल हो जाती है तो IG फिर 3 नाम प्रपोज करेगा और चीफ मिनिस्टर उसमें से एक सिलेक्ट करेगा और वहाँ पे उसकी पोस्टिंग हो जाएगी। तो ये डिफरेंट जो
रिफंड नहीं करेगा कि नहीं जी कोई और नाम दो, मतलब आप अगर मीनिंगफुल कंसल्टेशन नहीं होती है तो फिर ये मैकेनिज्म है, ये लॉ बना दिया गया है 2019 को जो लॉ आया था।
हाँ, मतलब ये तो उन्होंने एक मैकेनिज्म बनाया कि ये लॉ बना।
अच्छा सर मुझे ये बताइए कि आप,
नहीं, मैं थोड़ा सा इसको क्लैरिफाई करूँ। उस पर ये डिफरेंट जो पिटिशंस लोग करते हैं वहाँ गए, उस पिटिशन में फिर एक जजमेंट आ गई। उस जजमेंट में वो जो प्रोवाइजो था वो कोर्ट ने उड़ा दिया,
मैं इसी पे आ रहा था सर, क्योंकि 2012 से जस्टिस जवाद ख्वाजा से लेकर मैं आऊंगा। मैं सर अभी ये पूछ रहा हूं कि ये कानून एग्जिस्ट करता है या कोर्ट ने उड़ा दिया?
कोर्ट ने उड़ा दिया, कोर्ट ने उड़ा दिया।
कोर्ट ने उड़ा दिया। तो अभी मुझे ये बताइए सर कि आज के दिन आईजी के पास ये पूरे इख्तियारात हैं कि पीएसपी ऑफिसर से लेकर हर किस्म की तैनाती, ट्रांसफर, पोस्टिंग, अपॉइंटमेंट वो करे या उसमें इंटरफेरेंस है?
तो अभी
ये सवाल है मेरा।
देखें, अब ये एक ऐसा मतलब मौजू है जिसमें बहुत ज़्यादा क्लैरिटी की ज़रूरत है।
मैं सर मौजू तो नहीं जाऊंगा, माजरत के साथ, मैं इस वक्त आ रहा हूँ लॉ क्या कह रहा है, कानून क्या कह रहा है, इख्तियारात क्या कह रहे हैं, क्योंकि इख्तियारात की जंग होती रही है सर आपकी।
नहीं, कानून तो मैंने आपको नहीं, कानून का तो मैंने आपको बताया ना कि उनकी पोस्टिंग एसपी एंड अबव की।
लेकिन सर लॉ आ गया ना, अब तो जजमेंट आ गया ना, तो जजमेंट के बाद ये कानून खत्म हो गया ना सर।
हाँ, कानून, ये कानून है ना। नहीं ना, मैं आपको बता रहा हूँ कि प्रोवाइजो सिर्फ उन्होंने ख़त्म किया, जो वो मीनिंगफुल कंसल्टेशन वाला है वो तो अभी है एज सच है।
अच्छा अच्छा, मीनिंगफुल कंसल्टेशन है।
तो मतलब ये कि उसमें
अब मैं आता हूँ सर। अच्छा सर, ये तो आपने बताया कि अबव ऑफिसर्स के लिए, ये जो SHOs हैं या दूसरी पोस्टिंग है वो कौन करते हैं?
देखें, इसमें हमें बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंस है और अगर कोई police ऑफिसर चाहे तो वो अच्छी लॉट को लेके आ सकता है। उसके लिए ज़रूरी ये है कि उसका अपना जो वेस्टेड इंटरेस्ट है उसको ख़त्म करना होगा।
अपॉइंटिंग अथॉरिटी मैं पूछ रहा हूँ सर, वो तो मैं बाद में आऊँगा।
मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। मैं जुलाई 2019 में एडिशनल आईजी कराची बना। मैं तो कोई 8 साल इंटेलिजेंस ब्यूरो में था, उसके बाद फिर sindh में आया तो मुझे उन्होंने एडिशनल आईजी कराची लगाया।
ये मैंने पढ़ा है सर।
तो मैंने चीफ मिनिस्टर साहब को ये कहा कि सर, जो पोस्टिंग होती है वो एडिशनल आईजी करता है SHOs की ना, तो ये वन मैन डिस्क्रिशन को ख़त्म करना चाहिए। हमें जो हमारे पास जो भी लॉट है उसमें से बेस्ट निकालें और बजाय इसके कि एक एडिशनल आईजी करे, 6 DIGs जो कराची में काम करते हैं और प्लस एडिशनल आईजी, एक इसका पैनल बने। जो बंदा SHO लगना चाहता है उनको हम टेस्ट के ज़रिए कि भाई वो हर एक इंडिविजुअल नंबर दे और 60% पे एग्रीगेट अगर वो कोई बंदा पास होता है तो उसको फिर हम उस मतलब पूल बने उस पूल में डाल दें और एसपीज़ को हम फ्री हैंड दें कि उस पूल में से जिसको मर्जी लगा दें।
ठीक, तो यही प्रोसीजर है।
चीफ मिनिस्टर ने एग्री किया और हम उसको, मैं 1.75 साल उसको करता रहा।
तो चीफ मिनिस्टर का इसमें क्या कंसर्न है?
देखें, वो इस वजह से कि नेचुरली आप जब एक गवर्नमेंट के अंडर काम कर रहे हैं, जो भी आप इस तरह की इम्पोर्टेंट पॉलिसी बनाते हैं तो उनका कॉन्फिडेंस, मैं उस टाइम पे एडिशनल आईजी था, मेरे आईजी का कॉन्फिडेंस ज़रूरी था और यही वजह थी कि वो सिस्टम कामयाब गया।
लेकिन सर गवर्नमेंट ये कहती है कि police का काम है पॉलिसिंग करना, not policy वो बनाए। आप इससे एग्री करते हैं?
police देखें, police की पॉलिसी जो है यकीनन गवर्नमेंट बनाती है, ये राइट भी उनका है, लेजिस्लेशन वो करते हैं। लेकिन मैंने एक चीज़ देखी है कि आप गवर्नमेंट को कोई चीज़ बना के दें ना, कोई भी मिसाल, अभी हमने बहुत सारे इस तरह के sindh police में रिफॉर्म्स किए हैं, जो हमने उनको चीज़ बना के दी है तो उन्होंने कभी नो नहीं किया अच्छी चीज़ के लिए। जो police का ऑपरेशनल बजट 14% था और सैलरीड बजट 86% था, वो उन छोटे छोटे इंटरवेंशंस के लिए उनने जो बजट हमें दिया तो ये बजट ऑपरेशनल बजट 20% हो गया। उसमें 42 ऐसे मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स थे जिससे कैपेसिटी police की इंशाल्लाह बढ़ेगी, अभी एग्जीक्यूट हो रहे हैं।
मतलब आप पॉलिसीज बना के देते हैं, उस पर गवर्नमेंट जो है वो देखती है, लेकिन आप उनको रिकमेंड करते हैं।
नहीं, पॉलिसी गवर्नमेंट बनाती है, लेकिन हम उसके
अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि ये बात क्लियर हुई कि भाई एसएसपी को ये इख्तियार है एसएचओ लगाने का, ठीक है सर।
बिल्कुल।
अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि मैं एक चीज़ कोट करता हूँ, जस्टिस सज्जाद ख्वाजा जवाद एस ख्वाजा, 2012 की बात बता रहा हूँ मैं। 2012 में उनका एक जजमेंट आता है जो 2017 को भी आया, फिर हाई कोर्ट का भी आया, कि police के अंदर अपॉइंटमेंट, पोस्टिंग, ट्रांसफर की हर किस्म की डिस्क्रिशन गवर्नमेंट की ख़त्म की जाए और ये अथॉरिटी सिर्फ आईजीज को दिया जाए, और दी गई। और फिर हमने देखा कि 2013 में जो कराची दुनिया का, ये मेरी नहीं आलमी रिपोर्ट है सर, छठा खतरनाक शहर था। इसके बाद कि जब से हुकूमत का इंटरफेरेंस, पॉलिटिकल लोगों का इंटरफेरेंस, गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस उस जजमेंट के जरिए ख़त्म किया गया, तो 6 से कराची 70 नंबर पर चला गया, यानी 70% क्राइम कम हुए। आपसे पहले भी जो आईजीज रहे हैं, मैं नाम कोट कर सकता हूं, मैं अवॉइड कर रहा हूं, वो ये कहते हैं कि police में गवर्नमेंट की, एमएनएज की, एमपीएस की, पॉलिटिकल लोगों की इंटरफेरेंस से police ऑर्गेनाइजेशन की कारकर्दगी को नुकसान पहुंचता है। आइए
देखें, ये एक चीज़ आप Record की बात कर रहे हैं और मैं इस रिकॉर्ड को दुरुस्त करना चाहता हूँ।
जरूर।
<clears throat> वो ये है कि छठा जो कराची वर्ल्ड क्राइम इंडेक्स पे 2013 में था सिटी, वो जिस दिन मैंने चार्ज लिया जुलाई 2019 में, वो 63rd पे था,
63rd, ठीक
63rd पे था। और 1.75 साल के बाद जब मैंने उसको छोड़ा, मेरा ट्रांसफ़र हुआ, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो 122 पे था।
सर, ये तो एक अचीवमेंट है, इम्प्रूवमेंट है।
ठीक है ना, आप अच्छी बात है, आप मतलब मैं उसको इस तरह से क्वालिफाई करता हूँ कि गवर्नमेंट तो अच्छा ही चाहती है, आप अपने आप को भी अच्छा करें। देखें, हमने एक सिस्टम बनाया, उस सिस्टम को गवर्नमेंट ने भी ऑनर किया, उसमें गवर्नमेंट मीन्स के मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, और उसमें हमारी ब्यूरोक्रेसी ने भी उसको ऑनर किया। हमने उसको एग्जीक्यूशन जो है वो इस तरह बनाई कि किसी को मौका नहीं दिया कि मिसाल के तौर पे मैं अपने दोस्त को तो लगाऊं, अपने चाहने वाले के बंदे को तो लगाऊं, लेकिन ये कि दूसरे को मना करूं कि भाई नहीं, ये मैं आपकी बात नहीं सुनूंगा, मेरिट में करना चाहिए।
एग्जीक्यूशन मेरिट पे आप करेंगे और गवर्नमेंट आपके एग्जीक्यूशन को जो मेरिट पे करती है उस पर सपोर्ट करेगी तो मामला सही होंगे।
देखें, बात ये,
लेकिन अगर जैसे देखें ना 2000 police ऑर्डर आपका जो police का मैं पढ़ रहा था सर, मुझे गाइड कीजिएगा, 1934 का फौजदारी आपका वो है, उसके बाद 1898 है, उसके बाद 1861 एक्ट है, इसके बाद 2002 का आपका police ऑर्डर आया, उसमें 4 साल में 118 तरमीम हो गई। ये कहा गया है कि ये police ऑर्डर जो बनाया गया है ये अगर एज it is गया तो इससे police के इख्तियारात को ख़त्म किया जा रहा है और इसको गवर्नमेंट के हवाले किया जा रहा है। तो मैं यहाँ पर सर एक तो सबसे पहला सवाल होगा कि पाकिस्तान आपकी जो sindh police है ये किस कानून के तहत काम कर रही है? क्या यही कानून है जो मैंने बताया है? इसके अलावा जो 2019 और 2021 में भी अमेंडमेंट आई है उसमें भी शामिल हुआ है, एक तो ये, और 2002 जो police ऑर्डर आया था परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में, अब वो एग्जिस्ट करता है या नहीं करता?
देखें 2002 का जो police ऑर्डर है वो अभी पंजाब में एग्जिस्ट करता है, sindh में उसकी अमेंडमेंट आई, तो क्या वहाँ पे पंजाब में उस police ऑर्डर की वजह से किसी किस्म की इंटरफेरेंस कम हुई?
एग्जिस्ट कर रहा है, sindh में नहीं। नहीं, मैं कंपैरिजन में नहीं जा रहा, मैंने अभी ये सवाल ही नहीं पूछा।
देखो
मैं तो आपसे ये पूछ रहा हूं सर कि इस वक्त sindh में किस कानून के तहत police एक्शन लेती है, यानी कानून कौन सा चल रहा है सर?
देखें, वो हमारा जो अभी अमेंडेड police ऑर्डर है 2019 का, हम उसी पे काम कर रहे हैं और ये लेजिस्लेशन हुई, उस लेजिस्लेशन के बेस पे हुआ।
उसमें ना सिर्फ police department, इसमें सिविल सोसाइटी के लोग भी थे, उन्हें सब ने बैठ के ये ड्राफ्ट वर्कआउट किया, गवर्नमेंट, सिविल सोसाइटी और police, और वो ड्राफ्ट फिर एक कंसेंसस के साथ असेंबली ने इसको पास किया, बिल पास।
बिल किया, बिल पास हो गया। अब उस कानून के तहत है जिसका जिक्र आप बता चुके हैं कि जनाब अदालत ने सस्पेंड तो किया लेकिन कंसल्टेशन
जी हाँ, वो एक नहीं, एक प्रोवाइजो था, उसको उन्होंने किया, बाकी उस तरह किया।
उसको, लेकिन बाकी चीजें मौजूद हैं। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है वो जो जस्टिस जवाद ख्वाजा का जो पूरे पाकिस्तान के लिए था उस पर काम नहीं हो रहा है। उन्होंने कहा था कि किसी भी सूरत में गवर्नमेंट इंटरफेरेंस नहीं होगी।
देखिए, इसमें ना सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो मैं समझता हूँ एज एन IG, वो है कि आप अपना ह्यूमन रिसोर्स कैसे इंटेक ले रहे हैं, क्योंकि यही अफसर जो आप इंटेक ले रहे हैं नेक्स्ट 35-38 इयर्स तक डिपार्टमेंट में रहेंगे। और तो ये गवर्नमेंट ने 2016 से जो इंटेक हमारी हो रही है वो थ्रू थर्ड पार्टी हो रही है। मतलब अभी जो करंटली चल रहा है वो कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है IBA को, IBA वाले कर रहे हैं। तो उससे थर्ड पार्टी की वजह से हम भी कंफर्टेबल हैं, गवर्नमेंट भी कंफर्टेबल है कि जो लोग भर्ती हो रहे हैं वो मेरिट पे हो रहे हैं। और नेचुरली ये जब इस तरह का ज़ाहिर है कि अभी किसी की सर्विस कुछ बची होगी, फिर नए लोग आना शुरू हो जाएंगे, इस तरह की इंटेक अगर रिप्लेस करती जाएगी तो जो हमारे ह्यूमन रिसोर्स के कैपेसिटीज़ के इश्यूज़ थे, मैं समझता हूँ कि नेक्स्ट 10 इयर्स में काफ़ी बेहतर हो जाएंगे।
अच्छा सर, मैं आ जाता हूँ मुख्तसर उस सवाल पे कि आप एज ए IG, ज़ाहिर है एक दफ़ा पहले भी आप IG माशाअल्लाह दूसरी दफ़ा बने आपने, और आपके दौर में जिस तरह आपने बताया कि 123 पे पहुंच गई, और भी बहुत सी चीज़ें हैं जिसको हाईलाइट किया जा सकता है और वो अच्छी चीज़ें हैं। मेरिट को आपके दौर में बहुत करीब से हमने देखा है, दुनिया ने देखा है, बहुत पॉजिटिव रहा है। आप पर पॉलिटिकल प्रेशर आता है सर? मैं छोटा सा मुख्तसर ये पूछना चाहूँ, क्योंकि बाकी IGs ने बताया ये सब बात, तो आप भी IGs रहे हैं, sindh के ही IGs हैं, तो ये ट्रांसफर, पोस्टिंग और अपॉइंटमेंट पर आप पर पॉलिटिकल प्रेशर होता है, दूसरे प्रेशर होते हैं या नहीं होते हैं?
देखिए, आप साइलोज में काम नहीं कर सकते। जो सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने का, क्राइम को मेंटेन करने का, जिस पे ज़्यादा क्रिटिसिज्म आती है वो गवर्नमेंट होती है। और मैंने तो जब भी बात की है चीफ मिनिस्टर साहब से, तो वो उन्होंने हमेशा ये इस तरह की बात की है कि भाई हमें लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है, क्राइम के अगेंस्ट फ़ाइट करनी है, और इसी वजह से वो रिसोर्स भी देते हैं हमें।
ये मेरा कहना कि हम पॉलिटिकल इंटरफेरेंस को कबूल करते हैं या नहीं करते, वो एक ऐसी स्टेटमेंट हो जाएगी जिसको लोग डिफरेंट तरीके से इंटरप्रेट करेंगे। मैं इसको सिंपली इस तरह से जवाब देता हूँ कि जो हम बंदा पोस्ट कर रहे हैं, ज़ाहिर है डिफरेंट लोग अभी मेरे आने के बाद कुछ पोस्ट हुए होंगे, तो आया उनकी क्रेडिबिलिटी को देखा जाए कि वो किस तरह के लोग हैं। अगर वो अच्छे लोग लग रहे हैं तो फिर जो गवर्नमेंट कर रही है, जो आईजी कर रहा है, बेहतर कर रहा है। अगर वो मेजॉरिटी ऐसे लोगों की है जो रद्दी हैं, तो फिर मतलब ये कि जो गवर्नमेंट कर रही,
सवाल उठ सकता है सर उसके ऊपर, आप सही कह रहे हैं। अच्छा सर, ये मुझे बताइए कि आप आते हैं, बहुत ही मेजर प्रॉब्लम जो इस वक्त कराची की है वो है स्ट्रीट क्राइम्स। स्ट्रीट क्राइम्स के लिए एज ए आईजी आपने कोई मनसूबाबंदी की है या है जिसके ऊपर आप अमल दरामद करने जा रहे हैं ताकि इस स्ट्रीट क्राइम्स को, जो कि बहुत बढ़ चुका है, मेरा ख्याल है मेरे पास फिगर्स है, आपके पास भी होगी, हो सकता है मेरे पास और आपके फिगर सेम हो या ऊपर नीचे हो, 62 तकरीबन इस वक्त जो है ना वो मर्डर्स हो चुके हैं और उससे पहले भी होते रहे। तो इसके लिए मैं मंसूबे साजी प्लानिंग पे आ रहा हूँ कि आपने आईजी एज ए आईजी कोई मंसूबाबंदी की है, कोई प्लानिंग की है या करने जा रहे हैं ताकि स्ट्रीट क्राइम्स को, जो कि एक इंडस्ट्री बन गई है 11 अरब रुपए की, जो हमने रिसर्च किया, क्योंकि ये मोबाइल यहाँ से छीनते हैं, मर्डर्स तो हो रहे हैं, ये मोबाइल छीनते हैं, स्मगलर होता है, इंटरनेशनल मार्केट में जाके बिक रहा है, सालाना 11 अरब की इंडस्ट्री है। तो इसके लिए एज ए आईजी आपने कोई पॉलिसी मनसूबाबंदी की है?
ये एक ऐसा एस्पेक्ट है जो एज एन police डिपार्टमेंट हमें ज़्यादा हर्ट कर रहा है और इस इशू को हम कभी भी अपने आप को कंडोन नहीं कर सकते। डिस्पाइट कि मैं ये कहूँ कि भाई सिर्फ कसूर police का नहीं है, इसमें पूरी सोसाइटी की इन्वॉल्वमेंट है जिसमें police डिपार्टमेंट भी शामिल है। हमारा पूरा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो जब आप सर्टेनिटी ऑफ पनिशमेंट ना करा सकें तो नेचुरली फिर क्रिमिनल के लिए क्राइम करना कि भाई उसको पता है कि मुझे सज़ा से मैं बच जाऊंगा, तो वो उसके लिए ज़हन ये होता है कि भाई कोई ऐसी बात नहीं, जाके क्राइम कर लो। तो मैं ये एडमिट करता हूँ कि हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में बहुत ज़्यादा डिफेक्ट्स हैं जिनको ठीक करने की ज़रूरत है।
फ्लॉज हैं, डिफेक्ट्स हैं,
और होना ये चाहिए कि
उसमें गवाह का एक सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट है सर।
ये बहुत सारा एक मतलब मेरा जवाब थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन ये कि मुझे कहने दें क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप देखें हमारे एंड पे, मैं अपने एंड से शुरू करता हूँ कि भाई police इसमें क्या बेहतर कर सकती है। police का काम तो ये है ना कि पहले जिसने ये पोटेंशियल क्रिमिनल है, करना चाहता है, उसको रोके, प्रिवेंट करे। दूसरा ये कि अगर किसी ने क्राइम इस तरह का किया तो उसको ट्रेस करे और उसको पकड़े और उसके ख़िलाफ़ अच्छा केस बनाए और फिर प्रोसिक्यूटर से मिलके उसको सज़ा दिलवाए।
बिल्कुल सही।
जहाँ तक पकड़ने का ताल्लुक है, ट्रेस करने का ताल्लुक है और उसके बाद पकड़ने का ताल्लुक है, इसमें हमारा 60%, ओवर 60% जो दुनिया के बेहतरीन police का भी शायद मतलब ये इस तरह का ना हो, हम उस कैटेगरी में आते हैं उसमें, क्योंकि हम पकड़ लेते हैं।
क्या पकड़ लेते हैं सर?
मतलब ये तो
यानी क्राइम होने से पहले पकड़ लेते हैं या क्राइम होने के बाद पकड़ लेते हैं?
नहीं, मैं उस केसेस की बात कर रहा हूँ जो हो जाते हैं। अभी मिसाल के तौर पे आप कह रहे हैं कि भाई 60, 62 robbery with murder cases हुए हैं।
murders हुए हैं।
ये फिगर भी कुछ हम अभी इसकी लिस्ट भी रिलीज़ कर रहे हैं कि भाई एक्चुअल जो रॉबरी विथ मर्डर के केसेस हैं वो हैं कितने, उसका हम पूरा डिटेल देंगे। वो इतने नहीं हैं, I am sure.
हम तो CPLC की बात करते हैं सर, अगर कोर्ट करेंगे तो कहीं
नहीं, देखो CPLC का जो डेटा है ना, वो ऐसा डेटा नहीं है जिसको हम कहें कि ये ऑथेंटिक है, ठीक है।
ऑथेंटिक है। ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने कही है।
मतलब वो उनको जो इन्फॉर्मेशन मिलती है जहाँ से भी मिलती है वो उसको टेबलेट कर रहे होते हैं। मैं तो आपको वो डेटा दूंगा जो कहूँगा कि भाई इसके अलावा कोई है तो बता दे, तो वो मतलब ज़ाहिर है CPLC हो या मीडिया है, वो उसको ज़ाहिर है कि अभी जो हमें डेटा मिला है वो 62 केसेस का, उसमें मिसाल घर में इंसिडेंट हुआ, किसी की डेथ हो गई, उसको भी शामिल कर दिया,
अच्छा, उसको भी शामिल कर दिया गया। जैसे कोविड के ज़माने में जो है वो हार्ट अटैक वाले को भी कोविड में शामिल कर दिया गया। मैं मान गया सर।
ठीक है ना। तो मुझे अर्ज़ करने दें, तो होना ये चाहिए कि police का काम ये है कि जो इंसिडेंट हुआ उस इंसिडेंट के अगेंस्ट उसके क्रिमिनल्स को आइडेंटिफाई करे और उसको अर्लीस्ट पॉसिबल पकड़े। हम अभी पूरी कोशिश कर रहे हैं, जब से मैं IG लगा हूँ मैंने 2 मीटिंग Karachi police के साथ की है और ये रेगुलर मीटिंग होती है और उनसे एक ही चीज़ पूछी जाती है कि भाई आपने इतने केसेस हुए, इसमें मुलजमान को ट्रेस किया और उनको पकड़ा या नहीं पकड़ा। पकड़ने के बाद वाला जो एलिमेंट है वो इम्पोर्टेंट है कि आपने उसके ख़िलाफ़ किस तरह का केस बनाया। तो हमने अभी Identify किए हैं जो हमारा बेस्ट लॉट है इन्वेस्टिगेशन साइड पे। और हमने अभी गवर्नमेंट को जो प्रपोजल भेजा था कि भाई इन्वेस्टिगेटर्स को आप एक्स्ट्रा इंसेंटिव दें, तो गवर्नमेंट की मेहरबानी कि उन्होंने एक बेसिक पे उनके लिए एक्स्ट्रा सैंक्शन कर दी।
जी बिल्कुल, मैंने सुना है।
और फिर हमने जितने रिसोर्सेज हमारे एंड पे हैं, हम मांगते हैं तो गवर्नमेंट हमें दे देती है। हमने इन्वेस्टिगेशन साइड पे अभी उनको एडवांस पैसे भी दिए, गाड़ियाँ भी दे रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जो उनकी डिमांड है वो हम पूरी करें। तो वो जो हमारे डेजिग्नेटेड
लेकिन क्राइम तो कम बढ़ रहा है सर, कम नहीं हो रहा है।
नहीं, देखें एक दिन का हमारा डेटा आया, मैंने कहा कि भाई आप
245, फिर 247, फिर 252, 255।
अर्ज सुने, ये एक ऐसा इशू है जो मैं लोगों को भी समझाना चाहता हूँ। आप जिस दिन फ्री रजिस्ट्रेशन करेंगे ना, आपका क्राइम का ग्राफ ऊपर होता हुआ नज़र आएगा, मतलब आपके जो फिगर्स होंगे वो इन्फ्लेट हो रहे होंगे। आप फ्री रजिस्ट्रेशन करें, आप फ्री रजिस्ट्रेशन को रोकें तो आपका जो डॉक्यूमेंटेड क्राइम होगा वो नीचे नज़र आएगा।
अच्छा,
अभी आप देखें कि वो कैसे होता है। मिसाल के तौर पे CPLC का हम डेटा कहते हैं कि वो CPLC को एक रजिस्टर FIR हो गई तो नेचुरली उनके पास भी डेटा चला जाएगा। अगर CPLC को किसी ने नहीं बताया और हमने अवॉइड किया FIR को, तो वो तो CPLC के डेटा में भी नहीं आएगा। लेकिन जो FIR हो गई वो तो नेचुरली आनी आनी है। तो उससे क्या होता है कि
और जो FIR नहीं हो, क्योंकि ये शिकायत तो बहुत आम है सर कि थाने के अंदर बहुत सारे केसेस को उस इलाके के SHO register नहीं करते हैं FIR।
मैं यही आपको अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि हमारी अभी जो आपने कहा ना कि क्या इंटरवेंशन, क्या पॉलिसी है, मैं चाहता हूँ कि फ्री रजिस्ट्रेशन हो और पूरा जोर लगा रहे हैं। मैंने इनको ये कहा है कि जिस SHO के अगेंस्ट ये शिकायत आई कि उसने केस रजिस्टर्ड नहीं किया क्राइम का, तो उसकी मिनिमम सज़ा जो है ना वो हमारे कानून में भी है, वो डिसमिसल फ्रॉम सर्विस है। हम ये देते हैं कि भाई शोकाज दे देते हैं कि भाई क्राइम हो गया, भाई ठीक है, आप देखें उस वो एफर्ट कर रहा है, आप उसको शोकाज क्यों देते हो? तो वो देते हो तो वो फिर बैक करता है क्राइम को। आप फ्री रजिस्ट्रेशन को रखें। होता क्या है कि एक गैंग है, वो रॉबरीज कर रहा है, 10, 12, 15 रॉबरीज की, उसके बाद पकड़ा गया, आपकी फ्री रजिस्ट्रेशन नहीं है, आपने कोई केस रजिस्टर नहीं किया, तो उसको आप किस केस में बंद करेंगे? फिर झूठे सच्चे केस करके उसको बंद करते हैं, वो बाहर आ जाता है 2 हफ्ते के बाद। लेकिन अगर वो फ्री रजिस्ट्रेशन होती है, 10, 12, 15 केसेस उसके ख़िलाफ़ होते हैं, नामालूम होता है, किसी को पता तो नहीं होता है किसी ने, लेकिन वो बताता है कि भाई मैंने फ़लाँ जगह पे भी किया, फ़लाँ जगह भी किया, उसके थाने के FIRs निकालते हैं तो आपको पूरा डेटा मिल जाता है कि ये इसका कंप्लेनेंट है।
तो उससे क्या होता है कि अगर उन 12-15 केसेस में अगर आधे लोग भी राज़ी हो जाएं कि भाई हम कोर्ट में इनके ख़िलाफ़ आगे केस को प्रोसीड करने में राज़ी हैं, गवाही दे देंगे, तो वो बंदा कभी नहीं छूट सकता।
गवाहियां देंगे, मैं आपको यहाँ रोकूंगा, इस वक्त छोटे से एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं। Welcome back. जी सर, ये आप नहीं समझते कि इस फैक्टर्स में भी police की बहुत बड़ी कोताही है कि आवाम और police का एतमाद, आवाम को police पर एतमाद कितने परसेंट है सर? मैंने रिसर्च किया, मालूमात की, बहुत लोगों से मिला गया कि police पर आवाम का एतमाद कितना है। वो कहते हैं कि जी police पर हमारा एतमाद ही नहीं है। तो अगर police पर एतमाद आवाम का नहीं होगा तो वो गवाह कैसे बनेंगे सर?
इसके दो एस्पेक्ट्स हैं इस मेरे जवाब के। एक तो ये कि जो सबसे इम्पोर्टेंट भी है कि हमें अपनी परफॉर्मेंस को ठीक करना होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
यस,
और हमें अपनी हम मतलब ये कि देखें, उसमें अभी छोटा सा एक इंटरवेंशन किया कि मैंने इनको कहा है कि भाई आपका जो ड्यूटी ऑफिसर है जिसका इंटरेक्शन आम बंदे से होता है, मैंने एडिशनल आईजी को, डीआईजीज़ को और एसपीज़ को ये कहा है कि भाई आपका जो बेस्ट ऑफिसर है, जो जिसमें स्टेमिना हो सुनने की, आगे उसको बिठा के पानी का ग्लास पिलाने की, आप उसको ड्यूटी ऑफिसर लगाएं।
और एतमाद बहाल करना पड़ेगा सर, परफॉर्मेंस से बनेगा।
दूसरा ये कि अक्सर ये होता था कि भाई कोई केस रजिस्ट्रेशन के लिए एसएचओ से पूछ के फिर करते थे। मैंने क्यों, आप उसको जो ड्यूटी ऑफिसर बैठा हो उसको कॉम्पिटेंट करो। पूछने में कभी वो कोर्ट में खड़ा है एसएचओ या कहीं लॉ एंड ऑर्डर में खड़ा है, वो बंदा जो पहले ही जिसको मतलब लोगों ने लूटा हुआ है और वो परेशान होकर थाने पहुंच रहा है और थाने वाला कहता है कि भाई 4 घंटे बैठ जाओ, तो वो तो भूल जाता है पहली वाली बात, लेकिन police वालों को बुरा भला कह रहा होता है।
बहुत सही, बिल्कुल सही,
तो मैंने कहा कि आप उसको कॉम्पिटेंट बनाएं कि वो जैसे ही आए वो केस रजिस्टर कराना चाहते हैं तो फ़ौरन वो केस रजिस्टर करे। तो हम इस पॉलिसी पे चल रहे हैं।
बेहतर करना पड़ेगा सर। मैं क्योंकि मैं खुद भी डॉक्टर हूँ और JPMC में मैंने काम किया है, बहुत सी लाशें आके पड़ी रहती थी, हम कहते थे ये कौन लेके आना है, बंदा लेके आया, और हम कहते थे कहाँ है भाई वो बंदा, कहाँ है, उसकी ज़रूरत है। तो पता चलता था, हम ट्रेस करते थे, वो कहता था भाई हमने ये पहुंचा दिया, अब हम नहीं इसमें पड़ते क्योंकि फिर police हमारी पूरी फैमिली को जो है ना उजड़ देगी, हमने तो बंदा उठाकर आप तक पहुंचा दिया बस। तो इतना बदएतमादी है जो आपको डेफिनेटली परफॉर्मेंस से ख़त्म करना पड़ेगा। तो वो गवाही सिस्टम जो आपने कहा है वो दुरुस्त होगा। मैं एक सवाल जो आपसे करना चाहता हूँ, Sir, आप क्या समझते हैं कि कितने परसेंट police जो है वो क्राइम में इन्वॉल्व है और किस लेवल तक इन्वॉल्व है? क्योंकि चंद डेटाज हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा एज ए आईजी, आपकी नॉलेज में होना चाहिए।
देखिए, हमारे पूरे माशरे में ख़राबी तो आई हुई है। मतलब इसमें कोई कहे कि भाई police ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें है बाकी में नहीं है, तो हम भी माशरे का हिस्सा है, मतलब हम भी माशरे का हिस्सा है।
नहीं सर, मीडिया में है सर, ऐसी क्या बात है। जी जी बिल्कुल
लेकिन आपको एक डॉक्टर साहब, मेरे पास अभी वो फिगर एग्जैक्ट तो नहीं है, लेकिन मैं बड़े कॉन्फिडेंस के साथ ये कहता हूँ कि जो इंटरनल अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम police डिपार्टमेंट में है वो किसी भी डिपार्टमेंट में नहीं है। वो मैं क्यों कहता हूँ कि जितने लोग हमारे पास डिसमिस होते हैं, जितने लोग के ख़िलाफ़ police वाले पे पर्चा देते हैं, वो कहीं पे भी इस तरह नहीं है। आप उसका डेटा उठा के देख लें। ये
सर, ये तो एक्शन हो गया। मैं तो सर आपसे तो सवाल स्पेसिफिक कर रहा हूँ और मैं चाहूंगा वो जरूरी है। कितने परसेंट इस वक्त Karachi police, मेरा ख्याल है सर 44,000 अपराध हैं आपके, 48,000 है।
48,000।
और ये जो स्नैचर हैं ये ज़्यादा से ज़्यादा मेरा ख्याल है सर कोई 2,500 के करीब है। अच्छा, मुझे ऑपरेटिव बताएंगे सर ये 44,000 48,000 में कितने ऑपरेटिव हैं और कितना जो है वो ऑपरेटिव नहीं है? यानी ऑपरेटिव नहीं होने से मुराद है जो प्रोटोकॉल निभा रहे हैं। अब यहाँ पर मुझे आते हुए एक सवाल, बंदे ने एक बड़ा क्वेश्चन किया, मैं आपके सामने रखता हूँ। क्रिमिनल police से नहीं डरती क्योंकि सिस्टम ऐसा है, करप्ट सिस्टम ऐसा है, पकड़ लें तो इन्वेस्टिगेशन, प्रोसिक्यूशन, अदालत, जज, बहुत सारी चीजें नेक्चर बने हुए होते हैं। वो कहते हैं कि क्रिमिनल तो स्कूटर में निकलता है, असला भी होता है उसके बाद, बंदे भी मार देता है, लेकिन जो police निकलती है उसके आगे भी police की गाड़ियां हैं, पीछे भी police की गाड़ियां हैं, वो चाहे होम मिनिस्टर हो, चाहे चीफ मिनिस्टर हो, चाहे मिनिस्टर्स हो, तो डरते तो क्रिमिनल से ये लोग हैं। एक तो सवाल इसका ऐसा जवाब दीजिए, और दूसरा ये है कि ऑपरेटिव इस वक्त police कितनी है और कितना प्रोटोकॉल निभा रही है मुख्तलिफ सियासी लोगों की, चाहे वो मिनिस्टर्स हों, प्राइम मिनिस्टर, सूबाई मिनिस्टर्स हों, पॉलिटिकल लोग हों, क्योंकि बहुत से ऐसे लोगों को भी मैंने देखा जिनका आप कोई मिनिस्ट्री नहीं है लेकिन उनके पास police की गाड़ियां हैं जो आगे पीछे लगी हुई हैं। जी सर।
ये एक ऐसा डायमेंशन है, इसमें नेचुरली हमारा एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक इस एरिया में लॉ एंड ऑर्डर का इशू रहा है, क्रिमिनल एक्टिविटी यहाँ पे रही है और ये प्रोटोकॉल से ज़्यादा सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज़ होते हैं। आप मिसाल के तौर पे कल का इंसिडेंट ले लें जापानीज़ का, ये तो मतलब चाइनीज़ के कॉन्टेक्स्ट में जिस तरह से हम सिक्योरिटी को कंसर्न है और उनको जितनी सिक्योरिटी हम देते हैं, इसके लिए पूरा यूनिट हमने रेज़ किया है, इसके लिए मज़ीद हमारी police रेज़ हो रही है।
जापान वाला
फिर माइनॉरिटीज़ के लिए हम स्पेशली प्रोटेक्शन देते हैं, उनको हम रेज़ करते हैं। कुछ ऐसे लोग हैं जो अथोराइज्ड हैं by virtue of their position, law ने प्रोवाइड किया हुआ है कि उनको सिक्योरिटी को देना, जिसमें police ऑफिसर्स भी हैं, जिसमें मिनिस्टर्स भी हैं, जिसमें जुडिशरी भी है, जिसमें और गवर्नमेंट के सर्वेंट्स भी हैं।
आप मजबूर है सर। आम आदमी के लिए नहीं है सर कोई प्रोटेक्शन सर, ये बेचारे तो रोडों पे, सड़कों पे, गलियों में मर रहे हैं।
देखिए, आम आदमी के लिए मुझे डॉक्टर साहब
हाँ जरूर सर, मैं मौका दूंगा, लेकिन मेरा सवाल तो
मुझे कंप्लीट करने देना मेरा आपके सवाल। इसमें हमने ना, मेरा जो काम है, मैं बल्कि यही गिला करता हूँ कि मुझे कभी कभी ना सज़ा में एक डिफरेंट जगहों पे बुलाया जाता है कि भाई IG जवाब दे। मेरा काम सबसे ज़्यादा कैपेसिटी बिल्डिंग है कि मुझे टाइम मिले, मैं police की कैपेसिटी बिल्डिंग करूँ, मैं रिक्रूटमेंट पे अपना पूरा फोकस करूँ, मैं उनकी वेलफेयर पे पूरा ख्याल करूँ।
यस
मेरा काम ट्रेनिंग का है कि मैं उन पर ट्रेनिंग करूँ कि police आगे 50 साल के बाद किस तरह से हो, कि मैं टेक्नोलॉजी की इंटरवेंशंस को ले आऊँ।
एग्जैक्टली,
मैं कभी इधर भाग रहा होता हूँ एज एन फायर ब्रिगेड, कभी उधर भाग रहा होता हूँ, कभी मुझे ये बुला रहा है, कभी वो बुला रहा है। नेचुरली ये एक हमारा ऐसा माहौल बन गया जिसमें मुझे जवाब देना होता है। ज़ाहिर है कि मैं बरी उल ज़िम्मा इसमें नहीं हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि मुझे अगर थोड़ा सा टाइम मिल जाए तो मेरा पूरा फोकस पिछले टेन्योर में भी ये था, जिस तरह मैंने कहा डिफरेंट प्रोजेक्ट्स मैंने किए, अभी भी मेरा ये फोकस है कि लोगों को फ़ायदा कब होगा जब आपका क्रिमिनल एक्टिविटी कम हो, लोग ये महसूस करें कि भाई हमारी police वो रिस्पॉन्ड कर रही है जो एक मुहज़्ज़ब सोसाइटी की हो।
बिल्कुल। जी बिल्कुल।
मतलब हम उस तरह की रिक्रूटमेंट करें कि बंदा police से मिले तो उसको फ्रेंडली फील करे। वो ज़ाहिर है कि इसके लिए आपको डिफरेंट स्टेप्स लेने होंगे, मेहनत करनी होगी, जो गलत काम करना होगा उसको एग्जाम्पल बनाना होगा, जो अच्छे काम करने होंगे उनको रिवॉर्ड करना होगा। तो मैंने कहा कि भाई police डिपार्टमेंट और गवर्नमेंट को जो हम सबमिट करते हैं डिफरेंट प्रपोजल्स, उसके अगेंस्ट एलोकेशंस कराना और जल्दी एग्जीक्यूट करना, ये सारा काम आईजी का होता है। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह उसका मतलब बेस्ट पॉसिबल एफर्ट कर रहे हैं कि ये इस तरह से हो। लेकिन इशू क्या है? इशू ये है कि वो टाइम शॉर्ट होता है, लोग कोशिश करते हैं कि भाई जल्द से जल्द हो।
हमारे पास टाइम नेचुरली वही है जो हम उसको इस्तेमाल करते हैं और बाकी टाइम जो बचता है हम कोशिश करते हैं कि उसमें इस कैपेसिटी के इश्यूज़ को आगे बढ़ाएं और पुश करें। तो मेरी पूरी कोशिश है कि हम बेस्ट पॉसिबल पुलिसिंग करें और अच्छी से अच्छी पुलिसिंग करें।
परसेंटेज आपने मुझे नहीं बताई कि आप कितना समझते हैं कि, क्योंकि अभी आपको शिकारपुर के एक एसपी ने शायद ख़त भी लिखा है कि कच्चे के डाकुओं के साथ आपके पता नहीं 52 और 82 कांस्टेबल और दूसरे लोग, क्या ऐसा कोई ख़त आया है जिसकी खबर मीडिया में चल रही है सर?
नहीं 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 नहीं, ये हमारी पॉलिसी है।
ये जो इन्वॉल्व हैं मंशियात में भी, क्राइम में भी,
ये सिर्फ it's not limited to Shikarpur, it is all over Sindh.
ये ऐसा कोई ख़त आया है पहले तो ये?
मेरा सुने, मैं जवाब दे रहा हूँ आपको कि ये पूरे प्रोविंस के लिए सारे एसपीज़ को ये कहा गया है कि जितने भी police ऑफिसर जो जिनकी रेपुटेशन अच्छी नहीं है, जो क्रिमिनल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं या even suspected to be involve in criminal activity, उनके लिए कहा गया कि आप सीपीओ को बताएं कि हम उनके ख़िलाफ़ एक्शन लें।
जी
और कॉम्पिटेंस उनकी एसपीज़ की भी है, कॉम्पिटेंस डीआईजीज़ की भी है, जिनके लेवल पे जिसकी कॉम्पिटेंस होगी वो उसका एक्शन लेगा। हम चाहते हैं कि हम अपने रैंक्स और फाइल में इस तरह के लोगों को पहले साफ़ करें। जो मैंने आपको बताया ना कि इंटरनल अकाउंट इंटरनल
नहीं, बहुत अच्छा है सर। मैं तो आपके इस इक़दाम को इसलिए मैंने कहा था कि सर क्या मनसूबाबंदी है, क्या पॉलिसीज़ है, क्योंकि ज़ाहिर आप ही नहीं लाना है, आप उस जगह पे हैं, आपने ही पहले भी दिया है, आप जैसे और दूसरे आईजीज ने भी दिया है, रिजल्ट्स हमें मिले हैं, एतमाद तो उसी वक्त बहाल होगा police का, और डेफिनेटली police अकेले कुछ नहीं कर सकती।
जब एक काम अगर बुरा होता है ना, किसी police ऑफिसर ने किया होता है, हमने अगर उससे पहले 20 अच्छे काम किए होते हैं ना, वो एक बुरे सारा ख़त्म हो।
जी सर, तो सब हो जाते हैं, सब खत्म हो जाते हैं, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं,
हमारा इम्प्रेशन उस एक बुरे काम की वजह से वो 20 अच्छे काम जो किए हैं जिसमें,
बिल्कुल। वो सर वो तो कहते हैं ना, इमारत को बनाने में बड़ा टाइम लगता है, गिराने के लिए एक ठोकर ही काफी है।
लेकिन मैं आपको अश्योरेंस दूं कि ये काम
लेकिन क्या ऐसा कोई खत आया है सर आपके पास?
मैं
जैसे आपने कहा कि जनरली ऐसे आते रहते हैं,
तो कहता हूँ, मैंने पूरे सारे सूबे के एसपीज़ को कहा है कि इस तरह का आप हमें लिखें और उनको सरेंडर आते।
आते हैं सर आपके पास खत आ रहे हैं, इसका मतलब है police के अंदर ऐसे क्रिमिनल्स लोग मौजूद हैं जो डकैती में, मंशियात में, भत्ताखोरी में, इस आपके स्ट्रीट क्राइम्स में और ये कच्चे के डाकुओं की मदद करने में मौजूद हैं police के अंदर।
देखें, बात यह कि इसको ना मैं इस तरह जवाब दूंगा हाँ करके तो वो नामुनासिब चीज़ होगी।
नहीं, आप दीजिए सर, आप जवाब,
मैं एक फोर्स का सरबराह हूँ और मुझे अपने उन जवानों पे फ़ख्र है जो शहीद हो रहे हैं, मुझे उन जवानों पे फ़ख्र है।
बहुत बड़ी तादाद है।
अभी आप कल का देखें, आप वीडियो उनके देखें कि वो बम फट रहा है और वो आगे जाके उसको कर रहा है।
बिल्कुल सही, I agree sir, बिल्कुल I agree sir.
तो मैं कभी भी इस तरह से नहीं कहूँ। हाँ, बाकी
नहीं, police फोर्स में बेहतरीन लोग गुजरे हैं सर, और अभी भी मौजूद हैं जिन्होंने इस फोर्स में रहकर बड़ी शहादतें दी हैं, पाकिस्तान की अवाम उनको बड़ी रिस्पेक्ट देती है, लेकिन सर क्रिमिनल्स
नहीं, लेकिन वो मैं कह रहा हूँ माशरे में police भी उसका एक मतलब कंपोनेंट है।
लेकिन उसको साफ करना तो जिम्मेदारी आपकी है ना।
यस, ये हमारी जिम्मेदारी है।
तो अब मुझे सर ये बताएं, एक और सवाल है जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का भी है, जो जमात इस्लामी का भी है, जो और दूसरी लोगों का है, कि Karachi police में मुकामी जो police ऑफिसर्स हैं उनको नहीं लगाया जाता है, बहुत बड़ी तादाद में बाहर से, इंटीरियर से, जिनका डोमिसाइल बाहर का है उनको ला के लगाया जाता है, जिससे क्राइम में इजाफा होता है और वो इन इलाकों को समझ नहीं पाते हैं। उनका एक तो ये है, और इस सिलसिले में उनका ये भी कहना है कि आपके कम्युनिटी police का सिस्टम जो है अगर हो तो वो ज़्यादा बेहतर इफेक्टिव होगा। इस पर आप
देखें, ये ज़ाहिर है पॉलिटिक्स अपने हिसाब से, मैं तो पॉलिटिशियन नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको एश्योरेंस दूँ एज एन IG, मेरा कोई कभी भी एजेंडा इस तरह का नहीं रहा कि मैं किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को इनकरेज करूँ और किसी को डिस्करेज करूँ। मेरे लिए सारे ऑफिसर्स बराबर हैं। वो आप मतलब जो कराची बेस्ड ऑफिसर्स हैं आप उनसे पूछें कि भाई इसमें डिपार्टमेंट की क्या पॉलिसी है। हर बंदे की अपनी वर्थ होती है, उसकी अपनी कैपेबिलिटी होती है, हम उसी को उसी हिसाब से लगाते हैं। हम कोशिश करते हैं कि इस तरह
are you satisfy कि जो कराची के अंदर 106 थाना है, कितना थाना है सर?
देखें, मैं आपको वही बता रहा हूँ कि हमने इस चीज़ को ना ख़त्म करने के लिए कि भाई क्या आपकी पॉलिसी क्या है, तो अभी जितनी भी रिक्रूटमेंट होती है ये sindh बेस्ड नहीं होती, ये डिस्ट्रिक्ट बेस्ड होती है कि भाई उस डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले, उस डिस्ट्रिक्ट का डोमिसाइल होने वाले बंदों की रिक्रूटमेंट होती है। तो जब आप
तो ये खबर गलत है सर, मैं कंडम करूं कि वो कहते हैं कि जी 70% जो है कराची के अंदर जो लोग SHOs appoint हुए हैं, जो एरियाज हैं, उनमें गैर मुकामी लोग हैं, ना कि कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की डॉक्टर खालिद मकबूल ने, कि जमात इस्लामी के अमीर बने हैं हाफिज़ नईम साहब, उन्होंने भी ये सवाल उठाया है कि हमें बताया जाए, police IG बताएं कि कराची के थानों में शायद 106 उन्होंने मेंशन किया था, 108 थाने, 108 थाने में से कितने थाने में कराची के मुकामी लोग से मुराद जो यहाँ का डोमिसाइल रखते हो, चाहे वो सिंधी हो, बलोची हो, पठान हो, पंजाबी हो, उर्दू हो, कोई भी हो,
108 है हमारे पास। देखिए, इसमें मेरे पास कोई डेटा नहीं है, लेकिन IG किसी SHO को नहीं अपॉइंट करता, IG appoint करता है।
नहीं है। यस, तो ये जिम्मेदारी सर आपने बताया था कि ये SSPs की है,
यस, SSPs करते हैं। तो
तो कम से कम आप इसका डेटा कलेक्ट करेंगे सर, आपको ज़ाहिर है कि ये बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है सर।
यकीनन मतलब जब यकीनन ये एक ऐसा इशू है जिसमें अगर पॉलिटिशियन ने सवाल किया है तो उसका जवाब पॉलिटिकल गवर्नमेंट दे सकती है। हमारे से किसी ने डेटा मांगा तो हम ज़रूर देंगे।
सर मैं यहाँ आपको रोकूंगा नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक, फिर वापस आते हैं।
देखिए प्रोग्राम का बकिया हिस्सा इस न्यूज़ ब्रेक के बाद।
आइए देखते हैं प्रोग्राम का बकिया हिस्सा।
Welcome back नाज़रीन। अरे सर मुझे बताएं, कम्युनिटी police जो है वो पूरी दुनिया में है। एक और चीज़ भी है कि police को हमेशा लोकल गवर्नमेंट के अंडर किया गया है। आप समझते हैं कि सर police को, तीन सवाल एक साथ कर देता हूँ छोटे छोटा, एक तो कम्युनिटी police, और एक ये है कि जी लोकल गवर्नमेंट के अंडर कर दिया जाए, और तीसरा ये है कि रेंजर्स जो कि यहाँ मौजूद है, बहुत बड़ी तादाद में एक बजट है, रेंजर्स को police के इख्तियारात दे दिए जाए। Are you agree sir?
देखें, दुनिया में जो जहाँ पे बहुत सारा लोकल गवर्नमेंट डेवलप हो चुका है, उनकी लोकल गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस डेवलप हो चुके हैं, वहाँ पे तो ये सिस्टम police उनके अंडर में है। यहाँ पे अभी क्योंकि ये
बनने नहीं देते सर, ये बनने नहीं देते,
डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स चले हैं, वो
कमिश्नर निज़ाम चला दिया तो
डिफरेंट मॉडल्स पे काम हो रहा है, तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी बेहतरी आई है ओवर the many years. अगर आप पीछे 50 साल चले जाएं तो आज की police उनको 50 साल पहले वाली police में काफ़ी फ़र्क है, और ये सिस्टम इवॉल्व होता है और ये आगे जाके भी इवॉल्व होगा। और अभी अब जिनकी मिसाल दे रहे हैं जिन मुल्कों की, वहाँ भी सिस्टम इवॉल्व हुआ है, ऐसे नहीं कि ऑल ऑफ सडन उन्होंने कर दिया।
बिल्कुल सही है।
तो हमारा भी एवोल्यूशन प्रोसेस के ज़रिए से जाएगा।
76 साल हो गए सर हमें, अभी हम देखते हैं सर
लोग तो मतलब आप 2-2 3-3 साल की बात करते हैं, आप तो डॉक्टर साहब मैं कोई
200 साल तो होता है, 300 साल है, लेकिन हमारे सामने ऐसे मुल्क भी हैं सर जो सिर्फ और सिर्फ 40 साल के अंदर जो है उन्होंने बड़ी तरक्की कर ली और बड़ी डेवलपमेंट हो गई है।
जी हाँ जी हाँ,
तो अच्छी चीज़ होनी चाहिए। रेंजर्स के इख्तियारात के बारे में आप कुछ कहेंगे सर? उनको police के इख्तियारात दें ताकि आपका काम आसान हो।
देखें रेंजर्स अच्छा रोल प्ले कर रही है। रेंजर्स हमारे साथ बैकअप सपोर्ट में हमेशा हमें सपोर्ट करती है। ये एक ऐसा पैरामिलिट्री फोर्स है जो यहाँ पे ख़ास तौर पे कराची में उन्होंने police का साथ दिया है। लेकिन उनका देखें, हर इदारे का अपना एक रोल होता है। मैं रेंजर्स नहीं बन सकता और वो ज़ाहिर है कि उनका हर एक का अपना है, हर कोई अपना काम करेगा तो मैं समझता हूँ कि बेहतरी आएगी।
ना रेंजर्स फौज बन सकती है, ना police फौज बन सकती है, ना। ठीक है सर। कश्मोर, घोटकी, सक्खर, शिकारपुर, दादू, लड़काना डाकू ग्रुप है, नवाब जागीरानी, खादिम भयो गैंग और संदरानी गैंग। अच्छा सर, इससे पहले मैं एक सवाल आपके सामने रखना चाहता हूँ, तो ये कि डाकू भी पकड़े जाते हैं यहाँ पे, अभी मैं वीडियोस देख रहा था, शायद आपके पास भी आई होगी, वो डाकू के रिश्तेदार ससुर भी police में होते हैं, वालिद साहब भी police में होते हैं, वो भत्ता भी देते हैं, 25-25 हज़ार रुपए, 6-6 हज़ार रुपए पर डे देते हैं, ये स्टेटमेंट वो देते हैं, police को भी देते हैं और मीडिया में आता है। तो सर ये सब चीज़ें का इंफॉर्मेशन डेफिनेटली SSPs SHO लगाते हैं, वो लुक आफ्टर्स करते हैं। क्या आपके पास ऐसी कोई इंफॉर्मेशन है कि इस तरह की, क्योंकि मैं अभी देख रहा था नाइजीरिया की एक वीडियो देख रहा था जिसमें एक खातून ने कैमरा के ज़रिए वहाँ की police को पैसा मांगते हुए देखा और फिर उस police को दिखाया गया कि जी उसको police IG ने कॉल किया एंड then उसके बाद उसको न सिर्फ डिसमिस किया बल्कि उसको 3 साल कैद कर दिया। तो ऐसी वीडियोस आती हैं, ऐसे लोगों के नाम भी आ रहे हैं, चल रहे हैं। उस सिलसिले में क्या आप तक ये इंफॉर्मेशन आई है कि अभी रिसेंटली जो लोग मारे भी जा रहे हैं, क्राइम भी हो रहा है और ये सब वाकयात भी हो रहे हैं, उनमें किसी इलाके के SHO को डिसमिस किया गया?
ये तो मल्टीपल मिसाल है कि अगर कोई police ऑफिसर गलत काम करता है तो हम तो उसको बिल्कुल स्पेयर नहीं करते। और ये तो
कुछ ऐसा डेटा ऐसा है जाकर मैं ऑनर कर सकूं कि इतने लोगों को इस दौरान अपनी काम में कोताही बरतने पे, गलत काम करने में या इन्वॉल्व होने पर उनको डिसमिस किया गया?
आप देखें, ये एक एस्पेक्ट है जो आप कह रहे हैं ना, जो मतलब इसकी जो
आप तो कह रहे हैं सर मिनिमम सजा है इनको।
नहीं, आप बात सुने, उसकी मतलब क्वेश्चन की जो इफ़ेक्ट नज़र आता है वो नेगेटिव साइड पे है ना, कि police का कोई नेगेटिव इस तरह का एलिमेंट है जो चल रहा है।
यस
मैं तो उसको नेगेटिव एलिमेंट को ये सबमिट कर रहा हूँ कि जब police ख़ुद अपने ऐसे police ऑफिसर को जो अल्टीमेटली कोई ऐसा काम कर रहे हैं उसको खुद ही इंटरनल अकाउंटेबिलिटी के सिस्टम के ज़रिए से डिपार्टमेंटल एक्शन भी ले रहे हैं और क्रिमिनल एक्शन भी ले रहे हैं, तो इसको अप्रिशिएट करना चाहिए।
जी।
हमें कोई पुश तो नहीं कर रहा कि भाई आप इनके ख़िलाफ़ एक्शन लें, ये तो हमारा एक इंटरनल सिस्टम है जिसकी वजह से हो रहा है। तो जो डेटा है हम आपको देंगे तो आपको ख़ुद अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना मतलब police इसमें काम कर रही
अच्छा सर, ये एक सवाल जो रह गया था जहन में आया था कि जिस तरह आपको मुख्तलिफ SSPs ये भेजते होंगे कि मुख्तलिफ police के लोग इन्वॉल्व हैं और जैसे इन्होंने भेजा ख़त के तौर पे, उसमें जो रिक्वेस्ट की वो मेरी समझ में नहीं आया। मैं सर पूछना चाह रहा था, अगर ऐसे लोग शिकारपुर से निकाल के घोटकी दे देंगे, घोटकी से लड़काना दे देंगे, दादू दे देंगे, कराची देंगे, वो अपने काम से तो वही काम करेंगे, तो उनकी ये पनिशमेंट तो बनती नहीं है जो रिकमेंडेशन है ख़त में जो मेरे सामने है, तो उनको तो सर इन चीज़ों से फारिग करना चाहिए, आप समझ।
है। सही है। देखें, दो तरह के मतलब इसमें police ऑफिसर्स होते हैं। एक ये होता है कि स्पेसिफिक एलिगेशन होता है कि भाई इसने इसको किसी क्रिमिनल को सपोर्ट किया या रिश्वत ले ली या मतलब उसका एटीट्यूड टुवर्ड्स पब्लिक सही नहीं है, स्पेसिफिक शिकायत है। एक होता है कि स्पेसिफिक शिकायत नहीं है, उस पर ये इल्ज़ाम है कि ये हो सकता है कि सपोर्ट कर रहा हो, मतलब उसमें कोई स्पेसिफिक एलिगेशन नहीं है। जब वो ग्रे वाला होता है तो हमारे लिए वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है और ज़ाहिर है कि जब हम प्रोसीड कर रहे होते हैं उनको तो नेचुरली उसका डिफेंस ये होता है कि भाई मेरे ख़िलाफ़ तो कोई स्पेसिफिक एलिगेशन नहीं है और इंक्वायरी में भी वो चीज़ नहीं आती, तो उसको डिसमिस करना या उसके ख़िलाफ़ क्रिमिनली प्रोसीड करना हमारे लिए डिफ़िकल्ट हो जाता है।
नहीं, वो तो नहीं है, बिल्कुल सही है,
तो उसको हम फिर क्या करते हैं कि ज़ाहिर है कि एक बंदा जो जिस पे ये इल्ज़ाम आया हुआ है, शिकारपुर की आप मिसाल दे रहे हैं, तो उसको डिस्प्लेस करके हम अगर कहीं और डिस्ट्रिक्ट में ले जाते हैं तो एटलीस्ट वो वाली एलिमेंट जो हम समझते हैं कि भाई उसका कहीं पे कोई नेक्सस हो सकता है जाता है।
वो टूट वैसे भी सर 3 साल मेरा ख्याल है किसी SHO को एक ये कानून है, कोई लॉ है कि किसी भी थाने का SHO 3 साल रहे उसके बाद उसको चेंज कर दिया जाए ताकि वहाँ उसका जो नेक्सस बन जाता है वो टूट जाए सर। और एक सवाल और सर बहुत इंपॉर्टेंट है, लोग पूछते हैं, आपसे पूछ लेता हूँ कि अगर SHO ना चाहे तो उसके इलाके में क्राइम हिम्मत नहीं कर सकता।
देखिए इसमें हमारे एंड पे ना मैं आपको मिसाल दूँ कि मेरी पोस्टिंग थी लंदन में, मैं लंदन police चीफ से मिला, मैंने उनसे पूछा कि आप थाने क्यों कम कर रहे हैं? वो 104 थाने थे प्रॉबेबली, उसके बाद कम किए 80 किए, फिर 65 कर दिए, अभी तो 37 बच गए। तो उन्होंने मुझे जवाब दिया कि हम दो वजूहत की वजह से इसको कर रहे हैं। नंबर 1 कि हमारे रिसोर्सेज जो ज़्यादा थाने होते हैं, हमें तो गवर्नमेंट एक रिसोर्स देती है, ज़्यादा थाने होने की वजह से वो फिर डिवाइड करते हैं तो ज़्यादा थाने होने की वजह से थोड़ा थोड़ा मिलता है, कम करते हैं तो ज़्यादा थाने पे जाता है। एक ये कि रिसोर्सेज कम होने की वजह से हम थाने कम कर रहे हैं। दूसरा उसने मज़ेदार बात बताई, उन्होंने कहा कि हमें जो सुपरिटेंडेंट ऑफ police station है, वहाँ पे सुपरिटेंडेंट ऑफ police स्टेशन होता है, वो मुनासिब नहीं मिलते इस रैंक पे। मैंने कहा कि यहाँ पे डेवलप वर्ल्ड में भी अगर नहीं मिलते, कहता है नहीं मिलते, हम इस वजह से अपने थाने कम कर रहे हैं। तो हमारा भी इस तरह का जो मैंने आपको शायद बताया कि हम 3 कमेटीज़ हमने बनाई है, एक ऑपरेशन, एक इन्वेस्टिगेशन, दूसरी इन्वेस्टिगेशन और तीसरी लीगल। उसमें उनका मैंडेट ये है। और हमने तजर्बा भी यहाँ पे किया था कि हमने बोट मैसन को मर्ज किया था क्लिफ्टन में, बहादुराबाद को किया था, फिरोज़ाबाद में सुपर मार्केट को किया था मर्ज हमने लियाकताबाद में। बड़ा अच्छा अच्छा तजुर्बा रहा।
तजर्बा सही रहा सर? और आपने इन्वेस्टिगेशन को ये अलग किया तो ऑपरेशन को इससे भी फायदा हुआ सर?
मतलब इन्वेस्टिगेशन ऑपरेशन तो वो तो police ऑर्डर के ज़रिए से हुआ, वो चल रहा है।
हुआ उसको, मतलब उससे फायदा हुआ सर, आप समझते हैं
मतलब ये आगे जाके इसको बेहतर करने की ज़रूरत है और ये
मजीद ज़रूरत है। अच्छा सर, ये बताएं कि सूबे का अगर वज़ीर आला ये कहे, जो वो भी वज़ीर आला जो 3 दफ़ा रहा हो, कि ये जो कच्चे के डाकू हैं इनको जदीद असला कौन देता है, हमें समझ में नहीं आता है। एक तो इसके ऊपर ज़रा कमेंट्स करें सर, और दूसरा ये भी होम मिनिस्टर्स जो कि साबिक होम मिनिस्टर्स हैं उनका बयानात है, कल मेरे प्रोग्राम में भी थे, उन्होंने कहा इन कच्चे के डाकुओं की सरपरस्ती वडेरे, और सिर्फ उन्होंने नहीं कहा बल्कि इन इलाकों के जो अहम तरीन सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, मेरे पास नाम भी है और उन्होंने लिखा भी है, उन्होंने कहा कि इन कच्चे के डाकुओं की सरपरस्ती होम मिनिस्टर, और ये कहते हैं कि जी उस वहाँ के इलाके के वडेरे, जागीरदार, सरमायादार, MNAs, MPAs, हुकूमत में रहने वाले लोग करते हैं, इसलिए इनका कुछ नहीं बिगाड़ा जा सकता है। थोड़ा सा दो बातें मैंने पूछी।
देखें, बात यह कि क्रिमिनल जो है ना वो ऑपरेट हर जगह है, ऑपरेट करता है और ख़ास तौर पे नारकोटिक्स की बिज़नेस और ये इलिसिट वेपन का बिज़नेस है, बहुत ज़्यादा पैसा है और लोग मतलब एज एन सिंडिकेट करके कमाते हैं।
हर जगह है,
मैं तो ये कहता हूँ फेडरल गवर्नमेंट को, मैं कहता हूँ प्रोविंशियल गवर्नमेंट को कि जब आप पीछे चले जाएं, पाकिस्तान की हिस्ट्री को देखें तो 70s तक हमारी सोसाइटी में वायलेंस नहीं थी। अफ़गान वार के बाद वेपन आया, वेपन की वजह से
मंशियात आया, वेपन आया, पता नहीं क्या कुछ आया और तबाह हो गए सर। बिल्कुल सही है।
डिस्टर्बेंस हो गई ना। तो अगर कोई नेशनल एजेंडा सबसे टॉप ऑफ हो प्रायोरिटी हमारे मुल्क की, तो ये जो इलिसिट वेपन हमारे मुल्क में आ रहा है इसको नंबर 1 पे रखें। ये जितना मिनिमाइज़ हो उतना हमारे लिए मतलब ये।
अच्छा, आप सर मीटिंग में बैठते हैं, अपेक्स कमेटी होती है, वज़ीर आला होता है, इंटेलिजेंस वाले बैठते हैं, मैंने कई मीटिंग्स मैंने खुद भी वो की है, तो क्या वहाँ ये खबर वज़ीर आला तक नहीं पहुँचती है कि जनाब इतने जदीद असला जो है इन डाकुओं तक पहुँच रहे हैं?
नहीं, मैं एक बात करूं कि मतलब ये कि ये हमारा मतलब नेशनल लेवल पे और प्रोविंशियल लेवल पे टॉप ऑफ प्रायोरिटी होना चाहिए। यही वजह थी कि मैंने लास्ट टाइम पे भी CTD को ये टास्क दिया कि भाई आप काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट हैं, आपके बहुत सारे और भी मैंडेट्स हैं जो आपने करने हैं, लेकिन जो टॉप ऑफ आपका फंक्शन होगा जिस पे मैं आपकी परफॉर्मेंस को रेट करूँगा वो ये है कि मुझे CTD से ये नहीं चाहिए कि आपने 4000 असले पकड़ लिए, मुझे ये बताएं कि कौन से सिंडिकेट्स हैं जो ये असला लेके आ रहे हैं। और ये मतलब
क्या आपको ऐसी खबर मिली है सर कि आप इस खबर को एग्री करेंगे, डिसएग्री करेंगे? सहाफ़ी भी दे रहे हैं, जर्नलिस्ट भी दे रहे हैं, बुखारी साहब दे रहे हैं, मुमताज़ साहब भी दे रहे हैं, उसके बाद होम मिनिस्टर साबिक कह रहे हैं कि इनको सपोर्ट कर रहे हैं उस इलाके के ताकतवर लोग, यानी MNAs, MPAs और बड़े जागीरदार, पॉलिटिकल लोग। आपकी नॉलेज में?
देखिए, ये फिर मेरे लिए बड़ा ये इशू हो जाएगा कि मैं कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट दूँ, लेकिन मैं आपसे इसका जवाब इस तरह दे सकता हूँ कि आप कोई ऐसा एग्जांपल कोट करें कि कोई बंदा इन्वॉल्व हुआ और police ने उसको किसी सिफारिश की वजह से छोड़ दिया। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर किसी की कोई इन्वॉल्वमेंट आई, कोई एविडेंस आया, तो police उसको स्पेयर नहीं करेगी। गवर्नमेंट की भी पॉलिसी है, मुझे बिल्कुल चीफ मिनिस्टर की तरफ से क्लियर डायरेक्शंस हैं कि कोई भी इन्वॉल्व हो बंदा, आप उसको स्पेयर नहीं करेंगे। तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, पूरी कोशिश करेंगे कि इस तरह का एक इम्प्रेशन बना हुआ है, यस है, और उस एरिया में जो जिसकी आप निशानदेही कर रहे हैं वहाँ पे ट्राइबल फ्यूड्स बहुत ज़्यादा हैं।
जी सर।
ट्राइबल फ्यूड्स की वजह से वहाँ पे क्रिमिनल एलिमेंट बहुत ज़्यादा आया हुआ है, वहाँ पे वेपन इस वजह से बहुत ज़्यादा आया हुआ है।
ठीक
हमने अभी एक ड्राइव की है कि हमारे एंड पे police क्या कर सकती है। police ये कर सकती है कि जितने इस तरह के केसेस रजिस्टर्ड हैं उसमें जो POs और एब्सकॉन्डर्स हैं उनके ख़िलाफ़ फुल ड्राइव करे कि वो पकड़े जाएं।
ठीक
नेचुरली जब ये लोग पकड़े जाते हैं तो फिर जो उस एरिया का, उस कौम का जो हेड होता है उसके लिए मजबूरी होती है कि वो उनको छुड़वाए, और नेचुरली उस पर फिर ये कि ये दोनों फरीकैन जो जिनके ट्राइबल डिस्प्यूट्स हैं वो बैठ के फ़ैसला कर लेते हैं।
जी सर।
वो ज़ाहिर है उनका अपना अमल है।
मतलब आप कहाँ, आप कच्चे के डाकुओं का सफाया करने के लिए मेरा ख्याल है आपको असला भी, पैसे भी मिल गए शायद, तकरीबन पौने
आप नहीं, आप देखें आए दिन हमारे इनकाउंटर, रात हमारा इनकाउंटर हुआ है जिसमें 2 डाकू मारे गए हैं, एक डाकू जो है ना शदीद ज़ख्मी हुआ है, वो क्रिमिनल एक्टिविटी पे आए और बहुत इम्पोर्टेंट डाकू थे।
मारे गए।
आप मतलब ये देखें कि
सर ये कितने होते होंगे? मैंने सुना है कि एक गैंग में ज़्यादा से ज़्यादा 40 होते हैं, 5-6 गैंग sindh में और 5-6 गैंग जो है वो एक दफ़ा ज़ियाउल हक साहब के ज़माने में फौज, रेंजर्स और police तीनों ने काफ़ी बड़ा एरिया कवर करके साफ किया था। तो इस दफ़ा भी शायद कोई फौज, police और रेंजर्स मिलकर, और सुना है आप लोगों को तकरीबन कोई 2.75 साहब का जो है वो असला भी जदीद मिल रहा है सर, सैंक्शन हो गया है जिसके ऊपर आप कार्रवाई करने जा रहे हैं।
मिल रहा जी हाँ।
तो इस कच्चे के डाकुओं नो टॉलरेंस है sir, street crime no tolerance है सर।
देखिए आप डॉक्टर साहब देखें, कच्चे के डाकू के लिए मैं आपको एक जो इम्प्रेशन है ना, आप थोड़ा सा इसको अंडरस्टैंड करें।
police अगर उनको चैलेंज करती है, उसका क्या पैरामीटर है कि डाकू मारे जा रहे हैं, police ऑफिसर शहीद हो रहे हैं, ये पैरामीटर है ना।
जी बिल्कुल।
मैं अगर कहूँ कि नहीं police चैलेंज कर रही है लेकिन नीचे से रिज़ल्ट ये है कि डाकू भी नहीं मर रहे हैं और police भी आराम से सोई हुई है, तो वो तो बात नहीं हुई ना। आप देखें आए दिन डाकू मर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे police ऑफिसर जो कर रहे हैं उनकी शहादतें भी हो रही हैं। तो ये तो एक प्रूवन फैक्ट है कि police उस एरिया में काम कर रही है। सेकेंडली, मैं आपको कल तक जो लिस्ट हमने अपडेट की थी वो 13 महीनों में हमने एक स्ट्रेटजी बनाई कि भाई इनको, वो अभी भी हमें फ़ोन करके कहते हैं, हमारे लोकल लेवल पे, एसपी लेवल पे डाकू फ़ोन करके कहते हैं कि भाई हम तो आपके एरिया के बंदों को किडनैप नहीं करते, वो तो चल के हमारे पास आते हैं फीमेल वाइस पे या कोई और इंसेंटिव पे,
अच्छा,
आप हमें डिस्टर्ब क्यों करते हो? हमने बंद पे पिकेट लगाई, आई कॉन्टैक्ट पे ना पिकेट लगाई है कि भाई इस तरह के लोग जो जा रहे हैं उनके पास, हालांकि इतनी अवेयरनेस है, मीडिया ने इतनी अवेयरनेस दी है, तभी लोग उनके पास चल के जा रहे हैं। तो 13 महीने में, 15 महीने में डॉक्टर साहब 571 ऐसे police, ऐसे विक्टम्स हो जाते, किडनैप हो जाते जिनको हमने रोका, अदरवाइज़ ये भी किडनैप हो जाते।
ओ खाते में चला जाता है किडनैपिंग के,
तो अभी वो डाकू इस पर परेशान है, उनकी ये इतनी इंडस्ट्री बड़ी जो बंद की है police ने, तो वो कहते हैं कि भाई हम तो यहाँ के लोकल बंदों को तो नहीं करते, वो तो कहीं पेशावर से आया, मुल्तान से आया, कराची से आया, ठीक है।
वहां से किडनैपिंग हो जाती है। मेरे पास क्योंकि टाइम बहुत कम है सर, तो बहरहाल ये बहुत मेजर प्रायोरिटीज़ है ज़ाहिर है आईजी police के हैसियत से। एक तो कच्चे का डाकू का बड़ा इशूज़ है और दूसरा स्ट्रीट क्राइम। हमें उम्मीद है कि कराची के जो मासूम लोग मर रहे हैं, डेफिनेटली sindh गवर्नमेंट और ig sindh इसके ऊपर भरपूर तवज्जो देंगे, भरपूर पॉलिसी के तहत चाहे कोई भी ज़िम्मेदारी हो, आवाम को भी ज़िम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। आपका बहुत वक्त लिया सर, बहुत मालूमात आपने आवाम तक पहुंचाई है, आपकी सर्विसेज को हमेशा सराहा गया है, आपको दोबारा ये मौका मिला है, आप पर एतमाद किया है हुकूमत ने भी और इस मुल्क की आवाम ने भी। हमें उम्मीद है कि इस जो एतमाद आप पर किया गया है आप उस पर पूरा उतरेंगे।
डॉक्टर साहब, मैं एश्योरेंस देता हूँ कि मेरे हाथ में नेक नीयत ही और मेहनत है, रिज़ल्ट तो अल्लाह के हाथ में।
बेशक।
मैं आपके ज़रिए से ये अवाम को और गवर्नमेंट को ये एश्योरेंस देना चाहता हूँ कि हम इंशाअल्लाह ना मेहनत में कमी छोड़ेंगे, ना हमारी नेक नीयती में कोई कमी होगी।
बहुत बहुत डॉक्टर दानिश को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।